दोज़ार चौबीस के संग्राम में वार पलटवार का दौर जारी है चौथे चौरंड से पहले यूपे के दो सबसे बड़े विपक्षी चहरों मायवती और अखलेश यादव में ठन गई है दोनों निताओं के बीच ट्वीटर वार चल रहा है ब्यानवाजी चल रही है और सियासत का केंद्र है आकाश आनन्द और बीच पी का दलित वोट बैंक 24 के चक्रवियों में मायवती वर्सेज अखलेश आकाश का डिमोशन अखलेश का इमोशन आकाश आनन्द पर मायवती वर्सेज अखलेश कहा तो बीजेपी बंपर प्रचार में जुटी है कहा विपक्ष आपस में ही लडाई लड रहा है मायवती ने अपने भतीजे आकाश आनन्द से पद क्या वापस लिया सपा और कॉंग्रेस को तगड़ा दर्द होने लगा पहले अखलेश यादव का बयान सुनिये फिर पूरी कहानी बताते हैं मैं अपील करूंगा समिधान बचाने के लिए लोगतन बचाने के लिए कोई भी अपना बोट खराब न करें भाटी जन्ता पार्टी से सीधा मुकाबला समाजबादी लोग कर रहे हैं मैं तमाम भाउजण समाज के लोगों से और तमाम वो लोग जो बाबा साब के रास्ते पे चलते हैं उन सब से मैं अपील करता हूँ कि अपना बोट ना खराब करें शुनाओं में लोगतन को बचाने के लिए आकाश आनंद को लेकर सपा बस्पा में छिड़े वाक यूद की शुरुआत अखिलेश यादव के ट्वीट के बाद हुई फिर क्या था मायवती ने भी पलटवार करने में देरी नहीं लगाई अखिलेश यादव ने लिखा था कि विफलता के चलते बीएसपी संगठन में बदलाव किया गया है तो मायवती ने पलटवार करते हुए लिखा घोर दलित विरोधी सपा को चिंता करने की जरूरत नहीं है अखिलेश यादव ने लिखा कि BSP के परंपरागत समर्थक इंडिया के साथ है तो मायवती ने जवाब दिया कि सपा केवल यादव परिवार की चिंता करे BSP की चिंता की उन्हें जरूरत नहीं अखिलेश यादव ने लिखा कि तीन चरणों में BSP की एक भी सीट नहीं आ रही और चोथे चरण में भी कोई उम्मीद नहीं तो मायवती ने पलटवार करते हुए लिखा कि सपा का चाल चरितर चेहरा जबरदस्त दलित विरोधी है अखिलेश यादव ने लिखा कि बाजी BSP के हाथ से निकल चुकी है तो मायवती ने जवाब दिया कि प्रमोशन में आरक्षन खत्म करने वाली पार्टी को माप करना मुश्किल अखिलेश यादव ने BSP का नाम लिये बिना लिखा कि बोटर अपना वोट खराब ना करें और इंडिया गटवंदन को बोट दें तो मायवती ने पलटवार किया कि जातिवादी सोच के कारण सपा सरकार में जिनों रिश्विध्यालों के नाम बदले गए यान समाज के कोडिनेटर रहे आकाश अनन जी ने बीजेवपी के उपर हमला किया यह उनका हमला भाजपा के साथ साथ बसपा को भी नागवार लगा और चुकि बीएसपी का जो लोगों के अंदर परसिप्शन है यही है कि बीएसपी परदे की पीछे से बीजेवपी को सपोर् अकाश अनन जो बसपा के उत्तर धिकारी से फिकली वो आकाश अनन जने जो लगातार भाजपा से सवाल पूछ रही है तो वह सवाल भाजपा को चुब रहते हैं उन जी ने सभी पदों से मुक्त करने का काम किया मायावती जी ने टिकट दिये टिकट बदले उस पे कहीं ने कहीं भारती जनता पार्टी का प्रभाव नजर आता है इसलिए समाजवधी पार्टी लगातार ये सवाल उठा रही है कि भाजपा और बस्पा का आगोशित चुकी है अखिलेश यादव ने ब्सप को छेड़ कर जो गलती की मायावती ने उसी का जवाब अपने अंदाज में देकर महफी लूट ली अब देखना होगा मायावती के इस हमले के बाद सपा की और से क्या जवाब आता है प्यूर रिपोर्ट न्यूजेटीन